कहिए कैसे हैं आप? हस्बैंड हो या वाइफ, अक्सर दोनों को एक दूसरे से बहुत सारी शिकायतें रहती हैं। अब जैसे हस्बैंड हैं, उनको क्या शिकायत है अपनी वाइफ से कि मेरी केयर नहीं करती, मेरा ख्याल नहीं रखती, ज़्यादा ध्यान बच्चों में देती है या घर पर ज़्यादा बिजी रखती है या खुद पर ही अपना पूरा ध्यान फोकस खुद पर ही रखती है। ऐसे ही वाइफ को शिकायत है अपने हस्बैंड से कि मुझे अप्रिशिएट नहीं करते, मेरा ख्याल नहीं रखते, मुझे टाइम नहीं देते, या अपने पेरेंट्स को ज़्यादा टाइम देते हैं या मेरे पेरेंट्स की वैल्यू नहीं करते। मतलब इस तरह की बहुत सारी लंबी लिस्ट है शिकायतों की। ये शिकायतें काफ़ी हद तक ठीक हो सकती हैं, काफ़ी हद तक ठीक हो सकती हैं अगर कुछ बातों का ख्याल रखा जाए। और ये जो बातें हैं ना ख्याल रखने वाली, ये इसमें ये नहीं है कि पार्टनर की हेल्प लेनी है, खुद ही अपने आप ही अपने ऊपर ही काम करना होगा। तो ऐसी क्या बातें हैं, आज की वीडियो इसी बारे में। सबसे पहली बात, मन में कोई बात नहीं रखनी, चाहे हस्बैंड हो चाहे वाइफ। ये जो वीडियो है ना, ये दोनों के लिए कॉमन है, आप चाहे हस्बैंड हैं चाहे वाइफ हैं, तो मन में कोई बात नहीं रखनी। जैसे हस्बैंड है वो ये चाहते हैं जब मैं ऑफिस से आऊँ तो मेरी वाइफ मेरे साथ कुछ टाइम स्पेंड करे, पर वो बोल नहीं सकते। ऐसे ही वाइफ है वो ये चाहती है कि हर संडे को हम घूमने जाएं, पर होता क्या है, मतलब रीज़न क्या होता है, क्यों नहीं बोल सकते, मन ही मन अपनी बात क्यों रखते हैं। एक तो हिच होती है, हिचक होती है ना, जैसे मैं कैसे कह दूं, या फिर हम फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं कि इसको पता होना चाहिए ये मेरी वाइफ है या ये मेरे हस्बैंड हैं। अब जैसे हस्बैंड है, उनको लगता है मेरे साथ बैठे जब मैं ऑफिस से आऊँ तो इसको पता होना चाहिए मैं हस्बैंड हूँ, मैं ऑफिस से आया हूँ, मैं थका हुआ आया हूँ। या वाइफ है वो ये सोच रही है, मतलब फॉर ग्रांटेड ले रखा है कि भाई इनको पता होना चाहिए ना, सारा दिन मैं घर पे रहती हूँ, मुझे भी तो घूमना फिरना होता है, मेरा भी तो मन करता है बाहर जाने का, मतलब इनको पता होना चाहिए। तो ये बात को एक तरफ रख के ना खुद बोलना चाहिए, मतलब बात मन की मन में नहीं रखनी चाहिए। ये अगर हमने बातें मन में रख ली ना, फिर क्या होगा कि डिस्टेंस आना शुरू हो जाएगा, मतलब मन में मन मुटाव शुरू हो जाएंगे और दूरियां बढ़नी शुरू हो जाएंगी। देखिए बात करने से ही बात बनती है ना, नहीं तो फिर बातें बनेंगी। समझ गए आप इस बात को? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है और ये खुद पे ही काम करना है, इसमें किसी की हेल्प नहीं लेनी। फिर आती है दूसरी बात, लाइफ है, है ना, अप डाउन से चलते रहते हैं, मतलब बहुत सारी प्रॉब्लम्स लाइफ में एक साथ चलती रहती हैं और हम इसको अवॉइड भी नहीं कर सकते। पर बेस्ट चीज़ क्या है कि इनको डील करते हुए हमें एक साथ आगे बढ़ना है। अब जैसे कि हस्बैंड वाइफ हैं, अब हुआ क्या कि हस्बैंड ने अपने दोस्त को पैसे उधार दे दिए, अब वो वापस नहीं दे रहा, उसकी वजह से हस्बैंड को हो रही है टेंशन, और वो जो टेंशन, जो फ्रस्ट्रेशन है वो अपनी वाइफ पे उतार रहे हैं। अब जैसे वाइफ है, मान लीजिए जॉइंट फैमिली में रहते हैं, अच्छा ननंद है, उसकी शादी नहीं हो रही, तो उस वजह से ननंद की और जो वाइफ है उसकी आपस में ना बड़ी खिटपिट खिटपिट सी रहती है। मतलब ननंद भी टेंशन में रहती है कि मेरी शादी नहीं हो रही, अच्छा जो वाइफ है उसको लगता है इसकी शादी कब होगी, ये अपना हुक्म ज़्यादा चलाती है, अपने आप को ज़्यादा समझती है, ये जाए घर से, इसकी जल्दी शादी हो, इस वजह से वो उससे टेंशन में रहती है। और इस वजह से जब हस्बैंड उससे कोई बात करते हैं अपनी वाइफ से, तो उसकी आवाज़ में, उसकी बातों में झुंझलाहट से निकलने लगती है। मतलब नाराज़गी ननंद से है पर गुस्सा किस पे निकल रहा है, हस्बैंड पे। ऐसे ही हस्बैंड है, प्रॉब्लम उनको अपनी कोई है, कोई ऑफिस की है या कोई केस चल रहा है, मतलब दस तरह की, वही मैं बोल रही हूँ ना, दस तरह की प्रॉब्लम्स होती है। उन प्रॉब्लम्स को अपने इस खूबसूरत रिश्ते में नहीं लाना, जो कि अक्सर गलती कर जाते हैं। अपनी प्रॉब्लम्स को अलग रखो। अब आप हस्बैंड वाइफ हो, आप इस चीज़ को समझो, मतलब अब जो भी करना है ना मिलके डील करना है। कोई भी प्रॉब्लम है आपस में बात करो, मुझे ये प्रॉब्लम है, इस तरह की प्रॉब्लम है, और उसका सॉल्यूशन मिलके खोजो, बजाय इसके कि एक दूसरे के ऊपर चढ़ गए जी, एक दूसरे के ऊपर ऊंची ऊंची बोल रहे हैं, कई बार तो हाथ भी उठा देते हैं, मतलब इस फ्रस्ट्रेशन में। तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए और इस पर खुद ही काम करना है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये। मतलब कोई बाहर की कुछ भी टेंशन है, कोई भी स्ट्रेस है, उसको अपने हस्बैंड वाइफ के अपने बीच में नहीं लाना, समझिए इस बात को। अब आती है तीसरी बात, मानसिकता ही ऐसी बनी हुई है, कैसी कि बचपन से ही ऐसा माहौल देखा है कि जैसे वाइफ हैं, उन्होंने ये देखा है कि शुरू से ही, बचपन से ही जैसे पापा जो हैं वो बैठे रहते हैं, बैठ के मम्मी को ऑर्डर देते हैं, मम्मी सारा दिन काम करती रहती है, करती रहती है। अच्छा जो फादर है वो गाली गलौज भी करते हैं, हाथ भी उठाते हैं मदर पे। उसने ये चीज़ें बचपन से देखी हुई हैं। ऐसे ही जो हस्बैंड हैं उनकी परवरिश सिंगल मदर ने किया, मतलब बचपन में ही उनके पेरेंट्स का डिवोर्स हो गया था, अब मदर ने उनका पालन पोषण किया। या फिर जैसे हस्बैंड वाइफ हैं, जब उनकी शादी हुई तो जो उनके फ्रेंड सर्कल में था, जिनकी शादी उन्होंने अटेंड की, वो अब अलग-अलग हो गए, मतलब अलग-अलग रह रहे हैं, उनकी आपस में नहीं बन रही। तो इनकी जो मेंटल स्टेटस है, मतलब मनस्थिति है, वो यही है कि शादी के बाद ऐसा ही होता है, मतलब लड़ाई झगड़ा होता है, हस्बैंड वाइफ अलग हो जाते हैं, बनती नहीं है, मतलब प्रॉब्लम्स ही प्रॉब्लम्स रहती हैं। तो ये सोच लेके वो आगे की लाइफ अपनी शुरू करते हैं, जबकि ये गलत है। अब पेरेंट्स के साथ क्या प्रॉब्लम थी या जो फ्रेंड सर्कल है वो अलग-अलग रह रहे हैं, उनके साथ क्या प्रॉब्लम है हमें क्या पता, बल्कि हमें तो एक एग्जाम्पल सेट करना चाहिए कि हमारे पेरेंट्स के साथ ऐसे हुआ, हम ऐसा नहीं करेंगे, हम मिल के रहेंगे, प्यार से रहेंगे, मतलब हम एक दूसरे को इतना प्यार करेंगे, एक दूसरे को इतना पसंद करेंगे कि ये प्रॉब्लम्स आएंगी नहीं।
मतलब आप समझ रहे हैं इस बात को, वो जो बातें हैं कि हाँ ऐसा ही होता है, हमारे साथ भी ऐसा ही होगा, ये नहीं होना चाहिए। आप कीजिए, एग्जाम्पल सेट कीजिए, कुछ अलग हटके दिखाइए कि आप कितना प्यार करते हैं एक दूसरे को। क्या होता है कि मतलब ये तो हमें सिखाया ही नहीं जाता ना कि प्यार नाम की भी कोई चीज़ होती है। मतलब हमें तो यही सिखाया जाता है, यही जो देखते हैं कि रिश्ते में झगड़ा होता है, बहुत लड़ाई होती है, कोई झुकने को तैयार नहीं होता। अरे प्यार जो है ना, समर्पण का दूसरा नाम है। अब आती है चौथी बात, दूसरे फैमिली मेंबर्स की इंटरफेरेंस बहुत है। दूसरे फैमिली मेंबर्स जैसे एक्सटेंडेड फैमिली होती है, जैसे वाइफ है उसके पेरेंट्स हो गए या वाइफ के जीजा जी हो गए, ऐसे हस्बैंड है हस्बैंड के पेरेंट्स हो गए या फिर उनकी भाभी हो गई, मतलब और जो दूर के या चाची सास या चाचा ससुर, मतलब इस तरह की जो एक्सटेंडेड फैमिली है उनकी इंटरफेरेंस आपसी रिश्ते में बहुत ज़्यादा है। मतलब हर बात पर टोका टाकी, हर बात पर नुक्ताचीनी करना, नुक्स निकालना, ये बात ये बात भी बहुत बड़ा इशू बन जाती है। अब जैसे वाइफ है, कोई भी बात होती है ना घर में, कोई भी छोटी से छोटी बात भी होगी ना, तुरंत अपनी मम्मी को फ़ोन कर देगी, आज तो ये हुआ, आज ऐसे हुआ, मेरी सास ने ऐसे बोला, मेरे हस्बैंड ने ऐसे बोला, ये क्या मतलब हुआ, हर एक बात को। अच्छा फिर वो अपनी चलाती हैं, मतलब मदर को बता दिया, मदर जैसे डिक्टेट करती है वो वैसे ही करती है इस फैमिली में, गलत बात है। ऐसे ही हस्बैंड है, कोई भी बात होगी ना अपनी जाके भाभी को बता देंगे, आज ऐसे हुआ, मेरी वाइफ ने ऐसे किया, फिर वो जो बोलती है या ज़्यादा टाइम वो वहाँ स्पेंड करते हैं, वो अच्छा नहीं लगता वाइफ को। तो ये चीज़ें करनी नहीं चाहिए ना, ये ये चीज़ें बिल्कुल गलत हैं। आपको पता है जो मैरिज के बाद ज़्यादा जो अलग होने की सिचुएशन आती है, डिवोर्स तक की सिचुएशन आती है ना, उसका मेन रीज़न क्या है? वो ये है कि जो मायके वाले हैं उनकी दखल अंदाजी, मतलब ओवर, या हस्बैंड जो है बहुत ज़्यादा अपने पेरेंट्स के साथ हर बात उनको बताना, हर बात उनको बताना, उससे क्या है कि वाइफ को नहीं अच्छा लगता। मतलब जहाँ पे ओवर हो जाती है, देखिए बात करने में मना नहीं है, पर क्या यही बातें करनी होती है ना कि मेरे घर में ये हुआ, उसने ऐसे कहा, मेरे हस्बैंड ने ऐसे कहा या मेरी वाइफ ने ऐसे कहा, ये गलत है, ये चीज़ सही नहीं है। अरे आप हस्बैंड वाइफ हैं, आप आपस में जो भी छोटा मोटा कन्फ्लिक्ट है आपस में क्लियर करो ना, तीसरे पर्सन को क्यों बताते हो? अब एक तरह से वो थर्ड पर्सन है। अब छोटी मोटी बातें, आपका क्या हाल चाल है, तबीयत कैसी चल रही है, ज़रूर करो, मतलब दिन में दो बार फ़ोन करो, तीन बार फ़ोन करो, कोई दिक्कत नहीं है, पर इधर की उधर करना ये ये चीज़ें ठीक नहीं है। ये सबसे बड़ा रीज़न है, जैसे मैंने बोला, मतलब शादीशुदा लाइफ में डिवोर्स का सबसे बड़ा रीज़न बनती है ये बात, जब इंटरफेरेंस हो जाती है मायके वालों की, ससुराल वालों की।
इस चीज़ पर कंट्रोल करना है। आपको कहीं भी कोई भी कोई भी किसी बात की कमी लग रही है ना, खुलकर बात करनी चाहिए एक दूसरे से, ज़रूरी है। अब आती है पांचवी बात, ना किसी पीर से पूछो ना फकीर से पूछो, आंखें बंद करो और अपने ज़मीर से पूछो, अपने मन से पूछो कि आखिर ये हो क्या रहा है, मतलब मेरा बिहेवियर कैसा है, क्या मैं सही हूँ, क्या मैं गलत हूँ। मतलब आंखें बंद करके अपने आप को एनालाइज करना है कि क्या ये जो हो रहा है सब सही हो रहा है या ये सही नहीं है। जैसे वाइफ हैं वो ये सोच रही हैं कि जब भी हस्बैंड किसी अपने दोस्त को लेके आते हैं, किसी गेस्ट को लेके आते हैं या मुझे कोई काम बता देते हैं तो मेरा मुंह कैसे बन जाता है, मतलब मेरे माथे पे बल आ जाएंगे, मुंह बन जाएगा, मैं अपने रूम में चली जाऊंगी, मतलब मैं इस तरह का बिहेव करती हूँ। या हस्बैंड है वो क्या सोच रहे हैं कि मेरी जो वाइफ है वो कितना काम करती है, मतलब पेरेंट्स की भी देखभाल करना, बच्चों की भी देखभाल करना, पूरा घर भी संभालना, और मैं मैं कैसे बिहेव करता हूँ, मैं तो इससे रूडली बिहेव करता हूँ, मैं इसका कई बार मजाक भी उड़ा देता हूँ, क्या मैं सही कर रहा हूँ? मतलब अपने आप, किसी से पूछने की जरूरत नहीं है, अपने आप। और हमें पता होता है, देखिए इस चीज़ में आपकी कोई कमी नहीं है। अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट पता है क्या है? अपना माइनस पॉइंट पता होना। हमें ये पता हो, हस्बैंड ये सोच रहा है मैं तो देखो कैसे बात बात पर इसको टॉन्ट करता हूँ, कैसे इसका मजाक उड़ाता हूँ, क्या इसको बुरा नहीं लगता होगा। मतलब ये चीज़ सोचनी है और ये चीज़ का ध्यान रखना है कि जो हमारी वाणी है ना, जो हम बोल रहे हैं, इसको हमने बनाना है वीणा, और हम क्या बना लेते हैं बाण। बाण बनाते हैं तो क्या होता है, महाभारत होती है। और अगर वीणा बना लेंगे ना तो स्वर लहरियां गूंजेगी घर में, मतलब बहुत कूल एटमॉस्फेयर रहेगा। तो इसके लिए ज़रूरी क्या है, इस तरह का माहौल हो, इस तरह का माहौल हो, इसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अपने आप से पूछना मेरा बिहेवियर कैसा है, एक दूसरे के प्रति हमारा बिहेवियर कैसा है, हम कैसा रिएक्ट करते हैं, कैसे डील करते हैं और हमें कैसा करना चाहिए, क्या सही है हमारे लिए, क्या गलत है। इस चीज़ को खुद ही आकलन करना है आपको, खुद ही। आपको पता है रिश्तों में फासले कब आ जाते हैं, जब हम अपनी गलतियों के तो वकील बन जाते हैं और दूसरे ने अगर गलती की ना तो उसके जज बन जाते हैं। रिश्तों में ना अकड़ नहीं, पकड़ होनी चाहिए। ये जो रिश्ता है ना, ये जो कहते भी हैं, अक्सर कहते हैं कि जो बात हम में है, हस्बैंड वाइफ, अब हम हो गए ना, जो बात हम में है वो ना तुम में है ना मुझ में है। मतलब अब जो रिश्ता है ना हम का है, अब मैं खत्म है, मैं नहीं रहा। अब लाजवाब रिश्ता चाहिए ना तो दिल की गहराइयों से निभाना पड़ेगा, क्योंकि कीमती मोती ना कभी किनारे पे नहीं मिला करते।
समझ रहे हैं आप इस बात को? वैसे आप बताएं, आप क्या सोचते हैं इस बारे में? आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें जो बेल का बटन है ना, ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक।